तू मैंनु याद याद बहुत आंदी ये तू मैंनु याद बहुत आंदी ये तू मैंनु ये था कि जब हम ये गाना बना रहे थे तो जब गाना कहते हैं कि प्रोडक्शन में था तो एक सजेशन वन आफ आर फ्रेंड नीरेज का था कि इसको चुकि मॉंसून का सौंग है तो मॉंसून पर रिलीज करना है पर हमें अभी दस दिन पहले ही जब ये आई वस तो वहाँ पर पता लगा कि 27th basically is the anniversary year of Adida और चुकि melody गाना बहुत ही melodious था और Adida basically आप कह सकते हैं कि melody में अगर बहुत अच्छा और बढ़ा ही classified work किया है तो Adida ने किया है तो इससे बड़िया दिन मिलनी सकता था और हमने सोचा कि 27th को ही रिलीज करते हैं लुकिली सब चीजें we got sensor yesterday और आज ही ये गाना शुरू हुआ है तो ये कह सकते हैं कि ब्लेसिंग्स हैं दादा की इतने पुन्या दिन के ऊपर ये रिलीज हुआ है तो of course it's a big thing for us तो बारिश की बूढ़े के मौन्सून आन्थम है आपका बारिश की बारिश के बारिश और मौन्सून से क्या कनेक्ट है खास की हर सीजन में गाना आपका रिलीज करते हैं See, बारिश is all about music, मौनसून जब आता है तो आप देखते होंगे कि आपको कुछ जिनको आप चाहते हैं, आप उनके साथ रहना चाहते हैं, अपने टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, और म्यूजिक सुनना चाहते हैं, मतब जो अच्छी चीज़ें होती हैं, वो सब करना चाहते हैं, इस मौसम में ये कह सकते हैं कि बारिशें आपका एक अच्छा मूर स्विंग कर देती हैं, और बारिश पे जब मैंने बबुजी के साथ ये गाना रिलीज किया था, बारिश के बाहने, तो जो भी फैंस थे, म्यूजिक फैंस थे, उनका एक ये था कि आप हर साल बारिश पे एक गाना करें, लास्ट यर अनफॉर्चुनेटली भी मिस्ट इट आओ, बारिश की बुन्द जैसे ही रिलीज हुआ है, आप देखें कि इसका रिस्पॉंस इतना अच्छा है, हमने अभी कुछ देर पहली रिलीज किया है, और सब तरह इसका शेरिंग हो रहा है, लोग बिल से गाने को चाह रहे हैं, क्योंकि ये दोनों ही चीजें इसके साथ प्लस हैं, एक तो मैलेडी है, दूसरा ये वैदर इतना खुबसूरत है कि जो गाने के बोल हैं, तो मैंनो याद याद बहुत आउन दीए, यानि कि आप जिसको भी मिस्स करते हैं, उसको इस मौसम में बहुत ज्यादा मिस्स करते ह हैं कि बारिश के बाहने के बाद बारिश की बूंदें, एक उसमें प्लस है, एक सिकल है, और अभी देखते हैं, अभी तो रिलीज ही हुआ है, तो जैसा response है, ये गाना लोगों तक पहुंच रहा है, तो बहुत पसंद आना भी चाहिए, क्योंकि हमने बड़े दल से बनाया आपका ये जाना है सेजोर के साथ पहना, और बहुत ब्यूटिफुली, बहुत बड़े कैमरे से प्रदाक्शन वादी बहुत अच्छी है, तो कैसे कॉन सेप्सेलाइज की आपना लोगों तो मेरे बड़ा इजी हो गया था, जो मुजिक अलबम में 90% हिस्सा होता है संगीत का और गीत का, जिस संगीत और गीत हमने सुना, 90% तो में फ्लस हो चुका था, 10% मुझे करना था जो मैंने किया है, 90% योगदान सेजोर साब में पहले ही अच्छा गीत और अच्छा संगीत करके दे दिया था, तो जब प्लानिंग की तो कैसे बड़े हमने एक एक नही होता है, वो, गीत और संगीत हमने आपने आपने 90% ससस हो जाता कि अगर गीत और संगीत अच्छा है, तो डेरेक्टर का काम बड़ा easy हो जाता जब मैंने संगीत सेनु अ मुझा कि मेरे लिए तो उजवी है इस सीज को ससेश पहुclbereich पहुचाना कम मेहने मेनज में जेजूर सार आपसे जाना चाहूंगा बारिश की कोई अगर memory हो अगर आप शेयर करना चाहे क्योंकि सौंग ये बारिश पर है अगर आप दोनों की अगर कोई memory हो अगर आप हमारी audience की साथ सेयर करना जी memory जब मैं बांबे शिफ्ट हुआ ही हुआ था मेरा पहला गाना बहुत की आलबोम आई थी उसको सुन रहा था लोग क्योंकि उस टाइम मैंने पॉप में डेब्यू किया था तो ज्यादा तर जो music lovers थे वो मेरे से पॉप ही expect करते थे तो तब तक तो मैं बारिश पर कुछ नहीं कर पाया पट या of course जब मुझे चांस लगा मैंने बारिश के बाने बहुत सारे गाने बनाते हैं और उसमें feature भी करते हैं तो कौन सा पार्ट सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग है और कौन सा पार्ट सबसे ज़्यादा इसी रहता है music करना क्योंकि मैं belong करता हूं music को और इसके बाद मैं कह सकता हूं कि जो singing मैंने इस बार proper singing पूरा single ही गाया है वो मेरे लिए इस बार difficult था क्योंकि मैं full time singer नहीं हूं बट हां because we belongs to this music fraternity तो we know जब singers से हम लोग गाने गवाते हैं कि वो कैसे होता है तो वो process तो पता था पर हां singing करने के लिए आपको proper रियास करना पड़ता है महनत करनी पड़ती है पर इस गाने के लिए मैंने बहुत महन फीचरोंने में यह challenge था कि राजीव जी ने एक story conceived किया हुआ था तो उसके लिए एक actor की जुरुरत थी मैं एक musician हूं तो चुकि मैंने गाना गाया भी था तो उसको मैं बहुत अच्छे से कह सकते हैं internalized किया हुआ था तो featuring करने में challenge था बट God is kind कि मुझे जब मैं camera face कर रहा तो suddenly एक बहुत अच्छा सा confidence आ गया और यह काना बहुत ही एक अच्छे spirit में shoot हुआ तो बहुत challenging मेरे लिए शायद singing रही मैं इस इसको आगे बढ़ाता हूँ जब पहली बार शेज़ूर साथ के साथ मैंने face पे make up लगा के camera के सामें लाया तो मैं बढ़ा डरा हुआ था कि एक संगीत कार से acting में कैसे करा पाऊंगा सुटिंग की very next day saturday था हम लोग किसी resort में shoot कर रहे थे और very next day fresh resort में इतनी धील हो जाते कि इन करने के लिए मन में डर था कि एक संगीत कार से acting करवाना कहीं समय ज्यादा ना लग जया है लेकिन जैसे ही पहला मैं एक्शन बोला तो सेज़ूर साथ में इतनी कंपल्ड जोन में काम करना शुरू किया तो मैंने इनके कान में धीरे से जाके बोला कि आप आगे भविस में भी अपनी इस कला को दर्सका तक दिखाते रहे हैं आज आर्डी बर्मन साब का जनम दिन है आपका कोई पसंदिदा गाना है अगर उस गाने की दो लाइन है अग जो दिल को नजर नहीं चुराना सनम बदल के मेरी तुम जिन्द गानी कहीं बदल ना जाना सनम ले लिया दिल आए मेरा दिल आज दिल लेकर मुझे को ना तड़ पाना चुरा लिया सर बहुत ही अच्छे से गाया है क्या हम लोग फ्यूचर में एकस्ट कर सकते हैं कि इस गाने का मतलब कोई रीमेक बने या फिर कोई रीक्रियेशन हो आपकी तरफ से सी मैंने आड़ीदा के बहुत सारे गाने रीक्रियेट किये थे जबकि एक एरा था पूरा आल्बोम आता था जिसमें दस गाने होते थे तो मैंने बहुत सारे आड़ीदा के गाने रीक्रियेट किये हैं चुरालिया नहीं किया चुरालिया को शायद जो मैंने अभी पर्दे मेरे ने दो एक गाना रिक्रीट किया, क्या हुआ तेरा वादा रिक्रीट किया, क्या हुआ तेरा वादा भी आड़ी दागा गाना है, तो tentatively, yeah, of course, चुरालिया आप आपने अच्छा मुझे सजीशन दिया है, मैं इसके लिए टेम्ट करूँ आपका, आपके गाने के अगर दो लाइन है गुण खुना दे हमारी ओडियन्स के लें, बारिष दिभूंदें जदों, बारिष दिभूंदें जदों, पिंड भेच अंदिये, तू मन्नु याद, याद बत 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 अंदिये, तू मन्नु याद, या और मैं बस नरेंदर जी ने मुझे कहा कि आप मिलिये जाके शहिजूर जी से उनसे एक बहुत बड़ा गाना करने वाले हैं तो देख लीजाए गर क्या बात होती तो मेरी मुलकात हुई शहिजूर जी से तो काफी अच्छा रहा मीटिंग हमारा और उनको भी मैं पसंद आई मुझे भी था कि हाँ काफी अच्छा गाना करने वाले हैं वो लोग तो बस इस तरीके से हो गया किसना चैलेंजिंग रहा तो बहुत हरी सीक्वेंस थी काफी सेंजेस थे कैन्वेस बढ़ा है गाने का तो हाव नर्वर्स हाव कर्मीनियंट तेलस है और एक्सपीरिंस तो तो एक्छली गया था हमारे पस ताइम लिमिट बहुत कम था और चेंजेस आई तो जल्दी जल्द में विदिन 24 अर्स यह शूट कर लिया था पूरा दाना हमने और सब को बहुत अच्छली सबने बहुत हाद वर्क किया है क्योंकि हर एक लुक में देर डिफरेंट मेकप दिफरेंट है और लोकेशन सार वेरी दिफरेंट तो सेटप अरेंज करने में सब कुछ करने में काफ मेरा पेशन लोक वो बारिष वाला ही है क्या होता है कि जब बारिष आती है तो आप अपन अप जाते हो और उसको पूरा एंजॉय करते हो और इस ते तिंग आ वेरिग देर इस काजूल तो और जो आपने अपने इकार से था निया बहुत अच्छा था था यह मेरे लिए ड जारा भी पहली बार कर रही कि यह भी डर था और प्रोडूसर की तरफ से मुझे गन पॉइंट पे लिया था था टाइम लिमिट में मुझे खतम करना है काम प्रोड़क्शन ने भी हमें परेसान किया था सुरू में हमें हमारी जरुवत की चीचे काफी लेट किया था बट जैसे हमने कैमरा अन किया तो हमाते दोनों एक्टर ने इतना अच्छा किया कि बोड़ मेरा पहले से मैं खतम हो ज़ одну था आपके शेल है इना हू अंच था क्योंकि जब हम Antoni कर रह gehe है जो क्यों शेक्षा कि बैस्क wheat बर सेटिंग आन ओन दिनर चैबल तो वो सिक्वेंस हम ल पुछ जारा के कान में बोला और वो स्विक्वेंस अच्छे से फाइनली हो गया तो एक्सपिरियंस ही है कि कम टाइम में जब आपको चैलेंज होता है और अच्छा काम करना होता है गाना बहुत अच्छा था तो हम दोगे दमाग में यह चैलेंज था कि वो वीडियो भी उतन अच्छा था जो मेरा रियल लाइफ इंसिडेंट था बेसी कली मैं 2007 में जब अपना नॉर्थ इंडिया टूर कर रहा था मेरे डीजेंग के शोस थे तो उस टाइम यह एक रियल इंसिडेंट था मेरे साथ जो इन्होंने अनफॉर्चुनेटली फॉर्चुनेटली इस वीड हमें गाना करना था जो कि चैलिंज था और फाइनली हुआ तो बहुत अच्छा लग रहा है यह आपको जो मेरा था कि हम मौर्णिंग में आई वस श्लेस्ट और मैंने सोचा कि शुटिंग खतम हो गई तभी राजीव जी की असिस्टेंट मेरे रूम में आती है जब में शी सैट अभी एक सेक्वेंस बचा हुआ है तो मुझे ऐसा लगा कि अभी एक सेक्वेंस और करना है और छलो जल्दी खतम करते हैं अभी बहुत हो गया पूरी राज से हम लोग शूट कर रहे हैं तो मैं बहुत थक गया था फाइनली लेकिन जब हो शूट हुआ और चुटा featuring करता था या तो रैप पोजिशन में feature होता था या तो DJ में feature होता था यह first time था कि I'm featuring as a male model तो बहुत challenging था लेकिन जब हुआ तो बहुत interesting और जब मुझे राजीव जी ने बुला के editing table पर नहीं sorry I was traveling तो इन्होंने मुझे whatsapp पर एक video clip भीजा edit का तब मुझे confidence और मुझे इतना अच्छा लगा, I can't tell you. Ma'am, आपका experience, दोनों के साथ कहुं करते हुए? मेरा experience बहुत अच्छा, बहुत cooperative थे यह लोग, जैसा कि Shaizur जी ने बताया, कि वो एक scene बहुत time लग रहा था, जिसमें वो dinner table वाला scene था, तो फिर उसके बाद इन्होंने आके मुझे बताया, जो पार में इसे था, यह मुझे हग नहीं कर पारे थी, लास्ट में आके पीछे से, अक्टर जब camera से screen पर आता है, तो यह 5 feet 8 inch की height 18 feet की हो जाती है, इतनी छोटी सी आखें बड़ी हो जाती है, दिल से जब आप कोई चीज एक्सेप्ट करते हैं, तो आखों पर वो सच्चा ही नजर आती है, तो मैंने जारा के कान में यह जा करके बोला, कि आप फील करो, कि सामने बैठा हुआ आदमी जिससे आप प्यार करती हुग ही है, जब आप दिल में फील करोगी तो आपकी आखों में आजाएगा और फिर जारा की आखों में आप लोगों को लिखेगा। जारा जी इसके अलावा मैंने दोनों सर को पूछा था कि बारिश की ऐसी कोई मेमरी है जो आप अगर शेयर करना चाहिए, को अगरे राम जी का एक गाना रिलीज हुआ था तो उन्होंने एक पार्टी दी तो तब तक बारिश नहीं हुए थी बांबय मतलब पहली बारिश ती और मैं और शेयरुद साथ में ही जा रहे थे तो कार में हम लोग बैठे हुए तब ही बारapp कासुत। कोई फ़ीड गाना बारिश आक्ठी वारिश की सबसे है ? इस कि मोनसून और बारिश यह बारिश का इश्पूरुंट लिए नियुक्न की रख दो से एवड़ बित्शवल्गा सारी पैठी दो आपको नाम कोड़ करें वाधल की मूंसून आप दोने से लास्टली एक लाइन चाहेंगे में बारिष की बुन्दें इत अंधिर, तोू मैंनू याद भरत अंधिर तो मैंनुया याद बट अन्दी तांक्यू सुम्मुटर तांक्यूमा